वन प्लस टेन आर तो गाईस फार्नल इस फोन के अंदर एक सॉफ्ट्वर अपडेट जो आ चुका है तो फ्रेंट्स कैसे अपडेट करना कैसे इंस्टोर करना है जैसे कि आपका डेटा डिलेट ना हो अनली फॉर फोन का सॉफ्ट्वर ही अपडेट हो यह तरीका में आपको बताने वाल हो तो प्लीज विडियो को में ना स्कीप के एंड तक देखे रहे हैं और आप हमारी चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब किजिगा ताकि ऐसे वीडियो में आप तक पहुंचाते रहे हैं हेलोगन दोस्तों में वोकी शूर आप देखा रहे हो राते में इस और चैनल देख हैं तो दोस्तों हें हमारे पास का एक options देखने को मिल जाएगा यहाँ पर simple एक बार आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हो oxygen OS 13.0 Android 13 update available और इसकी size भी यहाँ पर आप देख सकते हो 979 MB का software update आया है और यहाँ पर आप देख सकते हो about this version यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करते है तो इस update के अंदर कंपनी ने क्या कुछ देखने को मिल जाती है तो आप चाहँ तो इसको डाउनलोड कर लेते डाउनलोड हो जाने के आप अपना smartphone जो update करते हो तो आपका चार्जिंग को 50% से उपर रखना है फिर ऐसा भी ना हो कि हमारा फोन जो ऐसे update की process में है और चार्जिंग के विज़र से जो स्टार्ट ही ना हो पाए तो ऐसे गलते बिल्कुल भी नहीं करने है आपका चार्जिंग को 50% से उपर रखन है तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो एक्स्ट्रा कटिंग कर कि यह जो process है वो completely खतम होने वाली है और यह तकरिबन फाइव मिनटी जितना time लगता है completely खतम होने में और यहां पर वेरिफाइंग करके और एक process लेता है यह बहुत ही fastly हो जाती है जैसे कि यहां पर आ process होता है फिर यहां पर आपको एक options देखने का मिल जाता है यानि कि अभी recently इस phone के अंदर यह software आपको install करना है तो install आपको simply क्लिक करना है जैसे यहां पर आप क्लिक करोगे तो verify लिका हो आ जाएगा और यहां पर oneplus की branding आ जाएगी और हमारा phone जो update की process में चला जाएगा तो जैसे कि आप आप देख सकते हो oneplus की branding आ चुकी है और oneplus की branding के बाद यह जो कुछ इस तीर के सब process लेता है जैसे कि आप आप देखी सकते हो और friends यह जो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ आप step by step follow करोगे तो आपका data जो बिल्कुल भी delete नहीं होगा और finally हमारा phone जो start भी हो हो चुका है यानि कि अभी जो recently हमने इस phone के अंदर software download and install किया वो completely हो चुका है तो guys यहाप आप settings में जाके check भी कर सकते हो यहाप जो आपको oxygen OS पे जो notification दिख रहा था वो completely हट चुका है और यहाप आप आप देख सकते हो checking for updates यहाप आपको seconds जो wait करना है और दोस्तों यहाप आप आप देख सकते हो version up to date यानि कि कुछ इस तरह किसे आप अपने oneplus 10 आर के अंदर software download and install कर सकते हो तो आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपका कोई भी सुझा होता हो आपने चानल को सब्सक्राइब ने कि है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो क्योंकि मैं रोजाना ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहता हूँ ठेंक्स फॉर रचिंग दिसमें तो जाच केस वीडियो में इतना है दोस्तों thank you so much bye bye friends